हाय एवरीवन सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हेडर क्या होता है, कैसे आप उसको कस्टमाइजेशन करेंगे। जैसे कि पता है आपको ये थीम हमने इम्पोर्ट इंपोर्ट करी थी। अब इसका हेडर का पार्ट कौन सा होगा? ये वाला। ठीक है, ये इसका हेडर का पार्ट हो गया। हेडर को कस्टमाइज करने के लिए सबसे पहले हमें कस्टमाइज में जाना पड़ेगा। अब कस्टमाइज में जाने के बाद यहाँ पे आपको टॉप ऑप्शन दिखाई देगा हेडर बिल्डर। हेडर बिल्डर पे जब आप क्लिक करते हो, ये जो सेटिंग है ये Astra Theme की है, हर थीम की डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग पाएगी आपको। अब यहाँ पे टॉप पे साइट एंड लोगो दिखाया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पे लोगो अपना दिख नहीं रहा है तो यहाँ पे आपको और हेडर टाइप दिखा रहे हैं। यहाँ पे मल्टीपल हेडर्स क्रिएट है पहले के, तो वो चीज़ है। ठीक है, अब तो हेडर टाइप को आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं यदि आप करना चाहते हैं। ट्रांसपेरेंट हेडर की जगह दूसरी वेबसाइट को क्रिएट कर दूसरे हेडर को लगा सकते हो यहाँ पे। मतलब ट्रांसपेरेंट हेडर है वो अपना कंप्लीट वेबसाइट पे आ जाएगा जो भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ये हेडर की प्रीसेट है, ये फॉर्मेट बता रहा है कि हेडर का फॉर्मेट आपको किस वे में रखना है। जैसे यहाँ पे चेंज हो रहा है ना डाटा, एवरीथिंग वुमेन, ये इस हिसाब से हम हेडर की प्रीसेट को चेंज कर सकते हैं कि आप हेडर की लेआउट क्या रखना चाहते हैं। अभी सबसे पहले ऑप्शन आ रहा है साइट टाइटल एंड लोगो। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अपना लोगो को चूज कर सकते हैं। अब लोगो कैन भी, जैसे यहाँ पे लोगो है इसको आप हटा भी सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे नया लोगो भी आप ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे अभी लॉरम इप्सम का लोगो इप्सम का रख रहे हैं, स्किप कॉपिंग, तो ये लोगो यहाँ पे टॉप पे आ गया है। ठीक है, ये मेन्यू का है, यहाँ से आप मेन्यू को चेंज भी कर सकते हैं, इसकी विजिबिलिटी को भी चेंज कर सकते हैं। अब इसमें कुछ नई चीज़ आप ऐड करना चाहते हैं तो वो नई चीज़ भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लाइक सेटिंग के अंदर जाए, ये इसकी हाइट वगैरह डिज़ाइन वगैरह के लिए आ जाएगा। ठीक है, तो प्री सेट अपना पहले से होता है। बाकी जो कस्टम क्रिएशन होता है वो एक डिफरेंट वे होता है जिसमें हम अपना नया लोगो क्रिएट करते हैं, नया हेडर क्रिएट करते हैं कंप्लीट अपने तरीके से। सो ये हेडर कस्टमाइजेशन का था। और footer कस्टमाइजेशन की जब हम बात करते हैं तो आपको footer बिल्डर के अंदर जाना है। यहाँ पे आपका ये कंप्लीट footer है, इसके हिसाब से जैसे विडजेट वन के अंदर जाएंगे, गॉट it पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसका टाइटल वगैरह कुछ भी है वो टेक्स्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। लोगो पे क्लिक करेंगे तो लोगो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये विडजेट टू है, जहाँ पे ये आपके जितने भी है फोर हर वगैरह जो आपके टेक्स्ट वगैरह है ये सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं फ्रॉम the widget. आप जो नीचे चीज़ आ रही है ना मेन्यू, सिलेक्ट मेन्यू, जो ये ऑप्शन आते हैं women gents top and shirt, ये मेन्यू के थ्रू आ रहे हैं। यहाँ पे आपको डैशबोर्ड के अंदर जाना है, अपीयरेंस के अंदर जाना है, मेन्यूज पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको मेन्यूज का नाम सेलेक्ट करना है, कौन सा था यहाँ पे फोर हर, तो यहाँ से टॉप से जो आपके पास ऑप्शन है सिलेक्ट मेन्यू, यहाँ पे आप फोर हर सेलेक्ट कर लेना और ये मेन्यू आ जाएगा। जैसे यहाँ पे आप कोई भी एक मेन्यू को डिलीट करते हो, जैसे वुमेन जैकेट को मैंने डिलीट कर दिया तो वो वेबसाइट से वुमेन जैकेट है वो डिलीट हो जाएगा। जैसे हम वेबसाइट को देखेंगे तो वहाँ से वुमेन जैकेट मेन्यू अपना डिलीट हो जाएगा। हो गया ना, चार है, पहले कितने थे, पाँच, ठीक है। तो इस ये कॉपीराइट का पार्ट होता है, इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस हिसाब से हम एस्ट्रा थीम के अंदर हेडर एंड footer को कस्टमाइजेशन करने का काम कर सकते हैं। Thank you for watching this video. कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।